बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to my kitchen. आज हम इफ्तार के लिए बहुत ही इजी और टेस्टी चिकन कांडी बनाएंगे। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम बोनलेस चिकन ले लिया था। चिकन को अच्छे से धो के इसके ऐसे छोटे-छोटे पीस हमने काट लेने हैं। अब हम इसमें बहुत ही आसान से मसाले डालेंगे जो हमारे घर में अवेलेबल होती ही है। इसमें हम डालेंगे टेस्ट के मुताबिक नमक, आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा, एक चम्मच धनिया ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच चिकन मसाला, एक चम्मच चाट मसाला, आधी चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट, एक चम्मच तीखी वाली हरी मिर्ची की पेस्ट, एक चम्मच रेड चिली सॉस, आधी चम्मच डार्क सोया सॉस और एक अंडे की सफ़ेदी डालेंगे। तो अंडे में से इस तरीके से मैंने योक निकाल लिया था, तो इसमें हम सिर्फ अंडे की सफ़ेदी ही डालेंगे। अब ये सारी चीज़ों को हमें हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए हमने इसमें सारी चीज़ें ऐसी ही डाली है जो हमारे घर में अवेलेबल होती ही है। और अगर आप इसमें रेड चिली सॉस और सोया सॉस को स्किप करना चाहो तो वो कर सकते हैं, उसके बिना भी चिकन कांडी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो देखिए हाथों से अच्छे से रगड़ते हुए हमें सारी चीज़ों को चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद हम थोड़ा सा ही इसमें रेड फूड कलर डालेंगे। इसे आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हैं, पर ये डालने से कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम इसमें कॉर्नफ्लोर डालेंगे। अभी हम इसमें कॉर्नफ्लोर तीन चम्मच जितना डालेंगे और आगे अगर ज़रूरत लगेगी तो हम इसमें एक से दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं, पर अभी हम इसमें तीन चम्मच जितना कॉर्नफ्लोर डालेंगे। और फिर से हमें सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि हमारा कॉर्नफ्लोर भी मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इस तरीके से मसाले में मैरिनेट करके इसे हमें आधा घंटा रेस्ट देना है। मसाले अच्छे से मैरिनेट हो गए तो हमारी चिकन कांडी बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनेगी और कॉर्नफ्लोर डालने से चिकन कांडी हमारी ऊपर से क्रिस्पी और कुरकुरी बनेगी। तो देखिए मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं और हमारे चिकन के पीस के ऊपर मसाले अच्छे से कोट भी हो गए हैं। तो देखिए ऐसा ही मसाला इसके ऊपर लगना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से हमारी चिकन कांडी जैसे बाज़ार में मिलती है ऐसे ही बनके तैयार होगी। अब मैंने यहाँ पे ये स्टिक ले ली है जो बाज़ार में बहुत ही आसानी से मिल जाती है और इसे मैंने आधे घंटे पहले पानी में भिगा दिया था ताकि तेल में जाके जले नहीं। अगर आपको ये स्टिक ना मिले तो आप इसमें टूथपिक भी ले सकते हैं और टूथपिक में हमने दो तीन पीस ही लगाने हैं। तो अब ये स्टिक में हम चिकन के पीस को डालते जाएंगे। तो इसमें हमने जितने भी मसाले डाले हैं उससे हमारी चिकन कांडी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है और इसे बनाना आसान भी बहुत ही है क्योंकि इसमें डाले जाने वाले सारे मसाले हमारे घर में अवेलेबल होती ही है।
कोई भी मसाले ऐसे नहीं हैं जिसे हमें बाज़ार से लाने की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखिए थोड़ी थोड़ी गैप रख के हमें इस तरीके से चिकन इसमें लगा देनी है और ऊपर नीचे हमें थोड़ी जगह छोड़ देनी है। तो देखिए इसी तरीके से हम सारी चिकन कांडी को लगा देंगे। टूथपिक के बिना भी हम ये चिकन को अलग अलग फ्राई करके खा सकते हैं, पर इस तरीके से स्टिक में लगाकर हम चिकन कांडी बनाते हैं तो बच्चों को भी खाने में ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो देखिए इस तरीके से थोड़ी थोड़ी गैप रख के हम सारी चिकन कांडी को लगा देंगे। तो देखिए 500 ग्राम चिकन में मेरे यहाँ पे इतनी सारी चिकन कांडी बनके तैयार हो गई है। अब हम इसे आधे घंटे का रेस्ट देंगे और फिर हम इसे फ्राई कर लेंगे। और यही चिकन कांडी को आप एयरटाइट कंटेनर में रखकर एक महीने के लिए फ्रीज़र में फ्रोज़न भी कर सकते हो। और जब भी इसे फ्राई करना हो तब आधे घंटे पहले हमें निकाल लेना है और फिर गरम तेल में इसे फ्राई कर लेना है। तो अभी मैं इसे आधे घंटे का ही रेस्ट दूंगी और फिर मैं इसे फ्राई कर लूँगी। तो देखिए आधा घंटा हमारा हो गया है और हमारी चिकन कांडी अच्छे से मैरिनेट भी हो गई है। तो अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे तेल अच्छे से गर्म करके गैस की फ्लेम को स्लो कर दिया है। अब हम तेल में एक एक करके चिकन कांडी को डाल देंगे। तो देखिए इस तरीके से चार चिकन कांडी को मैंने डाल दिया है और इसे हमने स्लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है ताकि चिकन हमारी जले भी नहीं और अंदर तक अच्छे से पक भी जाए। थोड़ा थोड़ा इस तरीके से तेल भी ऊपर डालते जाएंगे और इसे हमने तुरंत ही नहीं पलटना है। थोड़ा सा ये सेट हो जाए उसके बाद हम इसे घुमा लेंगे। इसमें हमने चिकन को मैरिनेट करके आधे घंटे का रेस्ट दिया था, इसलिए चिकन हमारी जल्दी से पक जाएगी। अगर आप चाहो तो आधे घंटे के जगह पे सुबह से आप चिकन को मैरिनेट करके रख सकते हैं और फिर शाम को इफ्तारी के टाइम पे फ्राई कर सकते हैं। मैरिनेटेड चिकन को हम जितना घंटा रहने देंगे उतना ही हमारा चिकन जल्दी पकता है और टेस्टी भी बहुत लगता है। तो देखिए चार से पाँच मिनट के बाद हम चिकन को इस तरीके से घुमा देंगे। तो देखिए नीचे से बहुत ही अच्छा इसका कलर आ गया है और हमने जो भी इसमें मसाला डाला था वो बिल्कुल भी तेल में अलग नहीं हो रहा है। बहुत ही परफेक्ट हमारी चिकन कांडी बनी है। तो नीचे से भी हम इसे दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करके चेक कर लेंगे। इस तरीके से टूथपिक डाल के चेक करेंगे कि हमारी चिकन गली है या नहीं। तो बहुत ही अच्छी हमारी चिकन गल गई है। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो देखिए मीडियम टू स्लो फ्लेम पे ही मैंने इसे पाँच से छः मिनट पकाया था और बहुत ही अच्छे से हमारी चिकन कांडी यहाँ पे फ्राई हो गई है और कलर भी आप इसका देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया आया है। तो बच्चे तो इसे देखकर बहुत ही खुश हो जाएंगे। तो चलिए इसी तरीके से हम हमारी सारी चिकन कांडी को फ्राई कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम बहुत ही आसानी से चिकन कांडी को घर पे बना सकते हैं। हमारे घर में आसानी से मिल जाए ऐसे ही मसाले हमने इसमें डाल के चिकन को मैरिनेट किया था।
और फिर थोड़ा सा रेस्ट देके हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो बस आप भी इस तरीके से चिकन कांडी बनाइएगा और सबको खिलाइएगा, ये सबको बहुत ही पसंद आएगी। और आज की मेरी चिकन कांडी की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो मेरी चैनल को आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही आसान आसान रेसिपी आपको मेरी चैनल पे मिलती रहती है। तो चलिए इंशाल्लाह मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, हैप्पी कुकिंग।